आज इस वीडियो में आपको हम इंड्यूज कराने वाले हैं भारत के सबसे बड़े E-rixA पैनल से इस E-rixA पैनल की विस्षता है यह दोस्तो की इस E-rixA पैनल को अगर आप अपने एरिक्सा पे लगा लेते हैं तो आपको रोज रोज बैटरी चार्ज करने की जुरुत नहीं पड़ेगी आपने अगर लीथियम बैटरी इसमें लगा लिए तो आप पैनल लगा लेंगे और रेगूलर आप बिना चार्जिंग के आपका इरिक्सा रेगूलर चलता रहेगा आप चाहते हैं लॉग रूट पे आपको जाना है इरिक्सा से या इलेक्ट्रिक वहिकल से सबसे ज़्यादा जो समस्या है इलेक्ट्रिक वहिकल में या इरिक्सा में वो यह है कि अभी जिगे जिगे चार्जिंग पॉइंट नहीं है हम कहीं लॉग रूट पे लेकर अगर अपनी गाड़ी को निकल जाते हैं तो हमें समस्या आती है कि हो चार्जिंग की दिक्कत हो जाती है हर जिगे हम इरिक्सा को अपने को चार्ज नहीं कर सकते मानिए कि हम 200-200-300 km की रेंज में लेके निकल गए अपने रिक्सा को तो हमें चार्जिंग नहीं मिलने वाली है या तो हम पैदल खेंच के लाएंगे या किसी वायन के पीछे बांद के लाने पड़ता है हमें कि अब आपको जड़रूत नहीं है आप अपनेियरिक्षा से अपने टोटो से जिगे-जिगे हर्च हेत्र में कुछ अलगालग नाम होता है इस होकल्स का नार्वली एु नियुक्षा कहते हैं या यह कई इसको टोटो कहते हैं या कुछ और नामों से जाना जाता है तो अपने electric vehicles को अब आपको बार बार charging के जंजट से घवराने की जुरूत नहीं है एक बार लेके आप भारत भिर्मन कर सकते हैं अपनी गाड़ी के साथ पूरे भारत में आप घूम सकते हैं अपनी गाड़ी को लेके तो पहली बार नेकसस सोलर एनरजी नेकसस सोलर एनरजी इंडिया की नंबर वन आर एंडी कमपनियों में से एक है सबसे बड़ा ERIXA पैनल लॉंच कर दिया दोस्तों तो आज इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कितने वाट का ये ERIXA पैनल है कितनी ये चार्जिंग देगा क्या इसकी कॉस्ट है क्या लंबाई चोड़ाई है कैसे आप इसे अपनी गाड़ी पे लगा सकते हैं मेरे पीसे आप ERIXA भी देख रहे हैं तो ये लाइब डेमो इसमें देने वाले हैं बिल्कुल हम दोस्तो क्या इसकी कीमत है कंप्लीटली जानकारी देने वाले हैं अगर दोस्तों आप चाह रहे हैं दोस्तों आज इस वीडियो में हम लाइब डेमो दिखाने वाले हैं सोलर पैनल कैसे आप लगाएंगे क्या लंबाई चोड़ाई है कैसे आप स्वेंफिट कर सकते हैं और क्या आपको वेनिफिट होने वाले हैं पैनल की अन्बॉक्सिंग भी करेंगे पूरी कंप्लीटली जानकारी देने वाले हैं नई टेक्नलोजी का पैनल है इसके अंदर जो सेल है वह इसके जो टेक्नलोजी है वह बाइफेशल टेकलोजी दी गई है उसके कुछ एड़न फीचर से तो वह पूरे फीचर साज आपको इस वीडियो में बताने वाला हो दोस्तों पहले हम अन्ब है अब कंपनी के डिश्ट्यूटर से ली सकते है आगर लेना चाह रहे है तो कम से खाले होगे चूंक पैकेट पैनल जो है यह 48 बोल्ट में दोस्तों तो आप 48 बोल्ट के जो यह वेहिकल से होँ लगा सकते हैं 580 वार्ट का पैनल है दोस्तों अभी तक इरिक्षा में इतना बड़ा पैनल किसी कंपनी नहीं निकाला है भारत में पहली बार नेक्सस सोलर एनर्जी ने यह पैनल लॉंच किया है और इसकी 30 साल की वारंटी आप देख रहे हैं 30 यह वारंटी है नॉर्मली जो कंपनियां है 25 यह की वारंटी आपको मिलने वाली है और इंडिया की मोस्ट R&D कंपनियों में से एक नेक्सस सोलर एनरजी का ये बनावा पैनल है दोस्तो तो अभी हम इसको बाहर करके दिखाते हैं पैनल को आपको इस पैनल में कुछ स्पेशल टेक्नलोजी का उपयोग किया गया है और पैनल आप देख रहे हैं बाहर आ रहा है अभी तक कंपनी पहले भी रिक्साइय बनाती थी प्र इद्रें बड़े साइस का पहली बार बनाया है अभी तक दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, यह दस बस वायर का सेल है, मोनो पर्क सेल है दोस्तों हापकट में, और इसका विसेश जो फीचर से है वह आपको दिखा हूँ, पैनल के बैक साइड से, यह रिक्सा पैनल में पहली बार बाय ओफिस्यल पैनल भी है, इसके क्या गया है, एलाए, एलिमूनियम है, और हैवी एलिमूनियम है, जिससे इसमें दलक ना बने, कहीं लर्ज ना बने पैनल में, और आप देख रहे हैं, आपके फिटिंग के हिसाब से, इसमें जिगे जिगे, आपको पॉइंट दिए गए हैं, कि आप आसानी से अपने रिक पैनल की मोटाई जो है, वो 35 mm रखी है कंपनी ने, और अगर लंबाई की mm में हम बात करते हैं, तो 288 mm लंबाई है, और अगर इसकी चोड़ाई की बात करते हैं, तो चोड़ाई 1135 mm हैं दोस्तों, अब यह हम फिट में भी बात करते हैं, इस रिक्सा हमारे सामने खड़ा बड़े पैनल को, तो अभी चुकि उस समय एवलेविल नहीं था तो इन्होंने छोटे-छोटे-चार पैनल 75-75 वाट के लगा रखे हैं, इसकी लंबाई 8 फूट से भी ज्यादा बढ़ रही है, पर हमारे पैनल की जो लंबाई है, वो साड़े 7 फूट के असपास है, तो ल पैनल की चोड़ाई है, 3.9, तीन फूट 9 इंच इसकी चोड़ाई है, और रिक्सा की जो चोड़ाई होती है, वो साड़े 3 फूट होती है, यानि कि 2-2 इंच दोनों तरफ जरूर थोड़ा बहार निकलेगा, लेकिन उससे को दिक्कत नहीं आने वाली है, वो अंडर में आ जहां तक हमारा आने वाला है पैनल, जहां तक लगवग की च्छत होती है, उसे भी पीछे, तो दोस्तों इस इस रिक्सा पर बहुत आसानी से हमारा पैनल आने वाला है, यह 48 बोल्ट का इस रिक्सा है, चार बैटरी वाला जो लेड एसिट बैटरी के साथ होता है, वो चार बाद लगवग 130-150 किलो मिटर का एवरेज आ जा जाता है, और अगर इसमें आप लीथियम बैटरी के साथ ले लेते हैं, तो इसको बार बार चार्ज करने के आपको जरूत नहीं पढ़ती है, एक बार चार्ज करने के बाद में लगवग 1 वीक तक लगाता है आपका चलता तो हमें चार्जिंग की जरूत नहीं पढ़ने वाली है अगर उसे ज्यादा चल रहा है तो हमें जरूर चार्जिंग पढ़ेगी चुकि इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करेंगे तो पहले बात करते हैं वी यो सी की जैसा आप देख रहे हैं तो इस पैनल की जो वी पिझेट के रहा है तो शाहतिंकर देख सबनेंड़ हमारी वारटें को मिलने वाले परड़्र लुटेंस के चला सकते हैं दोस्तों साथ के सात के कोस्ट की भी हम बात कर लें चुक्कि कोस्ट ज्यादा महत्पून होती है आप लोगों के लिए अगर कोस्ट की हम इसकी बात करते हैं तो इसमें एडवास टेकलोजी आप देख रहे हैं जैसे पीछे हो में पैनल के तो यह बाइफेशल पैनल है और आगे मैं बात कर रहा हूं इसके अंदर यह आईवास टेकलोजी का सले है जो आपका चलते समय रिक्सा पर बैटरी को चार्ज करता रहेगा चलते समय भी और जब खड़ा होगा रिक्सा तो उसस समय और चल भी रहा है तो ऊस समय भी यह जो सैल है यह चार्जिंग देने वाला है यह पैनल करने के लिए आपको कहां जाना है कंपनी की वेबसाइट है डावलू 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 डॉट नेक्सस सोलर एनर्जी डॉट इन होगा जाके सीधा इसे आप परचेज कर सकते हैं या कंपनी के डिलर डिस्ट्यूटर है लोकेटर के माध्यां से उनका डर्स ले सकते हैं अग तो आप ले सकते हैं दोस्तों अब इसकी मैंने साइज की बात बता दी आपको लगाना कैसे स्टॉल कैसे करना है तो बात करते हैं टेक्निकली यह लीड दी गई है इसके पीछे और बॉक्स दिया गया एक पोजेटिव और नेगेटिव और जहां हमारे ए रिक्सा में नेग चारों बैकरी यह यहां अब आगे जा रहा है तो चार्जिंग के लिए आउट पूर निकल जाता है तो हमें ही डारक्ट हम चाहें तो बैक्री भी सीज़य तार लगा सकते हैं चुकि ओवर्चार्ज होने की संभावना नहीं है चुकि ओवर्चार्ज नहीं होगा तो आपको कंट्रोलर की जरूरत नहीं है अगर लेटेस बैटरी के साथ आप काम कर रहे हैं तो लगा क्ट्रोट लगा सकते हैं ठीस को लिए चार्ज कृल यह लगा सकते हैं लगा सकते हैं जहां आपके अर्प बीड़ी बत on सकते हैं और अपना चट्वे लगा लगा लेंगे के माध्यम से तो आra जो हमारे सोनु भाई हैं और सो आज से करीवन कैई साल पहले सोनु भाई ने इस पर रिक्षा पैनल लगा रखे हैं रिक्षा पे अपने पर और इन्होंने नौर्वली अपना फ्रेम बना के 70-70 वाट के पैनल लगाए थे अब इनमें से पैनल टूट गया है इनका तो अब इ आदमी तो यह अपना बता रहे हैं कि इसको आसानी से फिट हो जाएगा चुकि टेक्निकली नोंने पहले भी अपने आपी उस समय एवलेबिल भी नहीं थे रिक्षा पैनल तो चार पैनल इन्होंने छोटे-छोटे 70-70 बाट के लड़ी लगा रखे हैं दोस्तों आपको कैस करना चाह रहे हैं तो मेरी वीडियो को डिस्क्रेप्शन में जा सकते हैं महां मैं कंपनी के सेल्स एक्जुक्रेटी में उनके नमबर दिये हैं वह बात करके पैनल आप पर्चेज कर सकते हैं